आज के इस वीडियो में मैं आपको एक वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूँ। ये एक न्यू वैकेंसी है जो कि आ रही है AAI airport authority of India की तरफ से। इसमें आईटीआई, डिप्लोमा और बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ब्रांच लगभग लगभग एलिजिबल है और उन्नीस बीस इक्कीस में पास आउट एलिजिबल है। डायरेक्ट सिलेक्शन होने वाला है आपका। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो का अंत तक जरूर देखिए और लाइक नहीं किया है तो जरूर से लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट करके रखिए, जिससे कि जो भी सारी वैकेंसी आएगी टेक्निकल एजुकेशन से रिलेटेड इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन होकर करिए, सभी लिंक पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि देख सकते हैं ये एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया। इसके करियर सेक्शन में आपको दो वैकेंसी देखने के लिए मिल जाएगी, एक डिप्लोमा अप्रेंटिस और ग्रेजुएट अप्रेंटिस और एक आईटीआई अप्रेंटिस के लिए। तो अगर आप लोग आईटीआई होल्डर होंगे तो आप लोग पहले वाले वैकेंसी पे अप्लाई कर लीजिएगा। ट्वेंटी सेवन पोस्ट है और ये डेट देख सकते हैं एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के डेट में रिलीज़ की गई है। और जो डिप्लोमा और बीटेक वाले हैं इनके लिए एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के डेट में रिलीज़ की गई है। और इसका जो इसमें जो वैकेंसी है वो सिक्सटी थ्री वैकेंसी पोस्ट इसमें अनाउंस की गई है। तो दोनों का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस मैं ओपन करके दिखाता हूँ, आप लोग को अच्छे से बताता हूँ। जैसे कि देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो है आईटीआई वालों के लिए है, तो जो भी कैंडिडेट आईटीआई वालों अप्लाई करना चाहते हैं, आईटीआई होल्डर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो ट्रेड है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें आपको नाइन थाउजेंड पर मंथ आपको स्टिपेंड मिलने वाली और इसका जो लोकेशन है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें ट्रेड दिए गए हैं तो अलग अलग ट्रेड तो आप लोग देख लीजिएगा। आईटीआई वाले जो भी होल्डर होंगे आप लोग इस आईटीआई वाले को फॉर्म को देख लीजिएगा। अब मैं आप लोग को डिप्लोमा होल्डर के लिए जो एप्लीकेशन है वो मैं आप लोग को बताता हूँ। ये जो वैकेंसी का एडवर्टाइजमेंट नोटिस है ये आप लोग देख सकते हैं, ग्रेजुएट और डिप्लोमा होल्डर के लिए है, वेस्टर्न रीजन से ये निकल कर आ रही है। और इसमें आपका जो पहला नंबर पोस्ट है ग्रेजुएट अप्रेंटिस मैकेनिक मैकेनिक्स और ऑटो इंजीनियरिंग के लिए, इसमें टोटल इलेवन पोस्ट है। पंद्रह हज़ार पर मंथ आपको स्टिपेंड मिलने वाली है। और इसमें जो आपका मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें कि आपका मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल और आपका बीटेक किए हैं अगर मैकेनिकल ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका जो लोकेशन है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये सारे लोकेशन पे आप लोग का इसमें ट्रेनिंग कंप्लीट करवाया जाएगा। उसके बाद दूसरे नंबर पोस्ट पे ग्रेजुएट अप्रेंटिस सिविल के लिए है, इसमें आपका बैचलर डिग्री सिविल इंजीनियरिंग से होना चाहिए। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं थर्ड नंबर पोस्ट पे, इसमें आपका जो इलेक्ट्रॉनिक्स या टेलीकम्युनिकेशन से अगर आप लोग बीटेक किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद का qualification degree in engineering technology computer science या कंप्यूटर इंजीनियरिंग या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारे थे बीटेक वालों के लिए। अब जो डिप्लोमा होल्डर है उनके लिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें अगर आप लोग मैकेनिकल या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको टोटल बारह हज़ार रुपये पर मंथ स्टिपेंड मिलने वाली है। दूसरे नंबर पोस्ट जो है डिप्लोमा वालों के लिए सिविल के लिए है, तो डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग से अगर आप लोग किए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। बारह हज़ार पर मंथ आपको इसमें स्टिपेंड मिलने वाली है और आपका जो लोकेशन है ये सारे जगह पर आपका इसमें अप्रेंटिस के लिए रखा गया है। उसी तरीके से डिप्लोमा वालों के लिए दूसरी जो है इसमें आपका इलेक्ट्रॉनिक्स या टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग से डिप्लोमा है, तो अगर आप लोग ये ब्रांच से किए हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और डिप्लोमा इन engineering technical in computer science या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर इंजीनियरिंग। तो ये सारे ब्रांच थे जो डिप्लोमा और बीटेक के। तो आप लोग इन ब्रांच से अगर आप लोग किए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ इसका डिटेल्स कि कैसे अप्लाई करना है, कहाँ से अप्लाई होगा। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। इसमें आपका डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए जो कि आपका ए या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से किसी भी इंस्टीट्यूट या रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से अप्रूव्ड होना चाहिए। इसके लिए जो कैंडिडेट है, इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। Candidate belonging to the state of Maharashtra, Gujarat, Madhya Pradesh and Goa from western region are eligible. तो जो भी कैंडिडेट हैं ये स्टेट से बिलोंग करते हैं वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अदर स्टेट से अगर आप लोग बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसका जो डिग्री और डिप्लोमा है एक तीन दो हज़ार उन्नीस के बाद पास आउट होना चाहिए। तो अगर आप लोग इससे पहले पास किए हैं तो भी इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। एक तीन दो हज़ार उन्नीस के अगर आप लोग बाद पास आउट किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एज लिमिट आपका एटीन ईयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम ट्वेंटी सिक्स ईयर्स होना चाहिए इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस के अनुसार से। सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका मार्क बेसिक पे होने वाला है। जो भी आपका डिप्लोमा बीटेक आईटीआई में मार्क आया है उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। इस अप्लाई इस फॉर्म को अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस है, ट्यूसडे। तो इस डेट से पहले आप लोग ज़रूर से इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने के लिए आपको नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना बेहद ही ज़रूरी है। तो अगर आप लोग अभी तक नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो आप लोग नेट्स पोर्टल पर जाइए, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन कीजिए और वहीं से आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने के लिए नेट्स पोर्टल में आपको सर्च करना होगा airport authority of India, A I लिख करके सर्च कीजिएगा या एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, तो वहाँ पर आ जाएगा। इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी रिक्वायर्ड नहीं है और आप लोग इसमें नेट्स पोर्टल से एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से अप्लाई कर सकते हैं। तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक लास्ट डेट इसमें दिया गया है। तो आई होप आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था वो मैंने आप लोगों को बता दिया। अगर आपके मन में फिर भी कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी है तो आप लोग नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर करिए, सभी लिंक पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू.